चलिए जानते हैं आज शाम की हिमाचल प्रदेश के सभी जिलों की सिलेक्टेड काम की बड़ी खबरों को। पर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। सीएम जयराम ठाकुर शाहपुर और धर्मशाला में भरेंगे चुनावी हुंकार, नेताओं में शक्ति प्रदर्शन की होड़, 140 बसें बुक। जय मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर हिमाचल स्थापना के 75 वर्ष के उपलक्ष्य में होने वाले कार्यक्रम के चलते आज शाहपुर व धर्मशाला विधानसभा क्षेत्र के दौरे पर होंगे। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर सुबह गग्गल हवाई अड्डे पर उतरेंगे, उसके बाद शाहपुर विधानसभा में कार्यक्रम में शामिल होंगे। इसके साथ ही हिमाचल स्थापना के 75 वर्ष कार्यक्रम के बहाने मुख्यमंत्री चुनावी हुंकार भरेंगे, तो वहीं स्थानीय विधायक व मंत्री भी शक्ति प्रदर्शन का मौका नहीं गंवाना चाहते हैं। भीड़ जुटाकर वह शक्ति प्रदर्शन कर सीएम के सामने अपनी टिकट की दावेदारी भी मजबूत करेंगे। आम आदमी पार्टी शिक्षा व स्वास्थ्य के बाद हिमाचल की जनता को देगी तीसरी गारंटी, पालमपुर में आएंगे मान और सिसोदिया। जी हां, आम आदमी पार्टी हिमाचल के लोगों को अब तीसरी गारंटी देगी। इस संबंध में कांगड़ा जिले के पालमपुर में 31 अगस्त को कार्यक्रम होगा। इसमें पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत सिंह मान और दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया मौजूद रहेंगे। इसके साथ ही दोनों ही नेता आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल की ओर से तीसरी गारंटी की घोषणा करेंगे। आपको बता दें कि यह जानकारी आम आदमी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सुरजीत ठाकुर ने दी। उन्होंने कहा कि यह गारंटी महिलाओं के लिए दी जाएगी। इससे पहले पालमपुर में अरविंद केजरीवाल का कार्यक्रम रखा गया था, लेकिन भारी बरसात के कारण इसे रद्द करना पड़ा था। मणिमहेश यात्रियों की उम्मीदों को झटका, रात को अधूरे पुल का लोकार्पण कर गए विधायक, सुबह फिर काम शुरू। जी उत्तर भारत की प्रसिद्ध मणिमहेश यात्रा पर पहुंच रहे शिव भक्तों के लिए संकट बने प्रांगला मार्ग की आसान होने की उम्मीद फिर धूमिल हो गई है। भरमौर के विधायक ने रात करीब आठ बजे पुल का उद्घाटन कर दिया तो मणिमहेश श्रद्धालुओं को आसबंदी की अब उनकी राह आसान होगी, लेकिन ऐसा कतई नहीं हुआ। विधायक महोदय आधे अधूरे पुल का ही उद्घाटन करके चले गए। आपको बता दें कि सोमवार सुबह फिर से पुल को बंद कर दिया गया। मौके पर मौजूद ठेकेदार व लेबर का कहना था कि अभी तो पुल का काम अधूरा है। केंद्रीय टीम ने कुल्लू, चंबा और कांगड़ा में किया नुकसान का आकलन, नूरपुर और भटियात में घरों को भारी नुकसान। जी अंतर मंत्रालय केंद्रीय टीम ने रविवार को हिमाचल प्रदेश में वर्षा से हुए नुकसान का आकलन किया। दो टीमों ने कांगड़ा जिले के नूरपुर, कुल्लू जिले के मणिकर्ण और मनाली व चंबा जिले के ककरोटी और चुवाड़ी का दौरा किया। आपको बता दें कि चंबा के भटियात क्षेत्र सड़कों को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। इसके अलावा लोगों के घर भी क्षतिग्रस्त हो गए हैं। कई घर जमींदोज हो गए हैं तो कईयों में जमीन धंसने के कारण दरारें आ गई है। गाड़ी की टंकी फुल करवाने से पहले जान लें हिमाचल में आज के पेट्रोल डीजल के दाम। जी यदि आप गाड़ी की टंकी फुल करवाने जा रहे हैं तो अगस्त माह के अंतिम दिनों में पेट्रोल डीजल के दाम चेक कर लें। हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला शहर में इंडियन के पेट्रोल पंप पर पेट्रोल छियानवे पॉइंट चौबीस रुपये प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं स्पीड पेट्रोल की बात करें तो यह अंठानवे पॉइंट अठहत्तर रुपये प्रति लीटर व डीजल बेरासी दशमलव छत्तीस रुपये प्रति लीटर के हिसाब से बिक रहा है। आपको बता दें कि हिमाचल प्रदेश में पेट्रोल व डीजल के बढ़े दाम कम नहीं हो सके हैं। आप इसके साथ ही पेट्रोल पदार्थों के लगातार बढ़ते दाम से लोगों की परेशानी बढ़ी है।
Himachal Pradesh में अब खेल कोटे से मिलेंगे क्लास वन की नौकरी, नीति में होगा बदलाव। जे हिमाचल में खिलाड़ियों को रोजगार मिले और इनका पलायन रोका जा सके, इसके लिए प्रदेश सरकार पिछले साल ही बनी अपनी पॉलिसी में बदलाव करने की तैयारी में है। इसका ड्राफ्ट लगभग तैयार कर लिया है। इसे स्वीकृति के लिए मंत्रिमंडल की बैठक में लाया जाना है। आपको बता दें कि राज्य खेल कोटे के तहत खिलाड़ियों को नौकरी दी जाती रही है, लेकिन सीधे ही क्लास वन में कैसे एंट्री हो सकती है, इसके लिए विभाग ने पूरा प्रस्ताव तैयार किया है। अभी मुख्यमंत्री की स्वीकृति से खिलाड़ियों को क्लास वन की नौकरी तो मिलती है, लेकिन पॉलिसी के ड्राफ्ट के मुताबिक पदक के आधार पर नौकरी की क्लास आने वाले समय में तय होगी। सोलन के नालागढ़ कोर्ट परिसर में फायरिंग, पेशी के लिए लाए कैदी पर बरसाई गोलियाँ। जी Himachal Pradesh के सोलन जिला में नालागढ़ कोर्ट परिसर में फायरिंग हो गई। नालागढ़ कोर्ट परिसर में सरेआम बदमाशों ने कई राउंड फायर कर दिए। कोर्ट में पेशी के लिए अपराधी को मारने का हमला किया है। पुलिस की गिरफ्तार में कहीं नहीं आया। कोर्ट परिसर में गोली चलने से अफरा तफरी का माहौल बन गया है। सोमवार कांडा जेल से हत्या के आरोप में गिरफ्तार अजय उर्फ सन्नी को नालागढ़ कोर्ट में पेशी के लिए लाया गया था। इस दौरान दो युवकों ने हत्या आरोपित कैदी पर गोलीबारी शुरू कर दी, लेकिन पुलिस ने बीच बचाव करते हुए कैदी को गोली लगने से बचा लिया। महिला की जलकर हुई मौत, आग बुझाने में पति भी झुलसा, परिजनों ने आत्महत्या की थ्योरी पर उठाए सवाल। जी धार पंचायत में मनीष कुमार की पत्नी 25 वर्षीय रजिता उर्फ रोजी ने कथित रूप से खुद को आग लगा ली। उसे उपचार के लिए मेडिकल कॉलेज टांडा ले जाया गया, जहां उसने दम तोड़ दिया। पुलिस के मुताबिक रजिता के पति ने आग बुझाने की कोशिश की, जिससे वह भी मामूली रूप से झुलस गया है। प्रदेश के स्कूलों को इक्यावन करोड़ इकसठ लाख मिड डे मील योजनाओं के तहत केंद्र ने जारी की पहली किस्त, मिली बड़ी राहत। जय केंद्र की प्रधानमंत्री पोषण अभियान के तहत प्रदेश के स्कूलों को इक्यावन करोड़ इकसठ लाख की राशि जारी हो चुकी है। राहत की बात यह है कि अप्रैल माह से जिन स्कूलों में बजट न मिलने के चलते दिक्कत आ रही थी, वहां पर अब शिक्षकों और कर्मचारियों को आर्थिक तंगी नहीं झेलनी पड़ेगी। आपको बता दें कि मिड डे मील के लिए खाद्य सामग्री खरीदने के अलावा एमडीए वर्करों के मानदेय पर भी खर्च किया जाएगा। साथ ही निदेशालय ने सभी शिक्षा खंड अधिकारियों को यह राशि जारी कर दी है। अगले सप्ताह तक यह राशि संबंधित स्कूलों के बैंक खातों में पहुंच जाएगी। याद रहे कि मिड डे मील योजना का नाम बदलकर अब प्रधानमंत्री पोषण अभियान रखा गया है। रेल लाइन के लिए जमीन का अधिग्रहण शुरू, बद्दी चंडीगढ़ ट्रैक को रेल मंत्रालय ने जारी की नोटिफिकेशन। जे रेल मंत्रालय ने बद्दी चंडीगढ़ रेल लाइन के लिए अतिरिक्त भूमि की कवायद शुरू कर दी है। इसी कड़ी में रेल मंत्रालय ने अधिग्रहण की जाने वाली भूमि की बीस ई के तहत अधिसूचना जारी कर दी है। इस रेल लाइन के लिए बद्दी में करीब चार दशमलव चौंतीस हेक्टेयर अतिरिक्त भूमि का अधिग्रहण किया जाएगा। इस अधिग्रहण के दायरे में चार दशमलव जीरो नौ हेक्टेयर निजी भूमि और पॉइंट पच्चीस हेक्टेयर सरकारी भूमि आएगी। आपको बता दें कि उपमंडल प्रशासन अधिग्रहण की जाने वाली भूमि के मालिकों को अंतिम औपचारिकताएं पूर्ण कर मुआवजा अदायगी शुरू कर देगी। बता दें कि अब तक प्रशासन नौ गांवों की तीस दशमलव तीन हेक्टेयर भूमि का अधिग्रहण कर चुका है और ज़्यादातर भूमि मालिकों को मुआवजे की अदायगी भी हो चुकी है। हिमाचल में खनन माफिया पर शिकंजा, अवैध खनन के जुर्माने की रिकवरी को प्रॉपर्टी होगी नीलाम, एनजीटी ने एसडीएम को दी पावर। जय हिमाचल में अवैध खनन के जुर्माने की रिकवरी के लिए खनन माफिया की प्रॉपर्टी को केस से अटैच किया जाएगा। एनजीटी ने संबंधित जिलों के एसडीएम को जुर्माने की रकम वसूलने के लिए खनन माफिया की प्रॉपर्टी को नीलाम करने के लिए अधिकृत कर दिया है। एनजीटी से मिले आदेश के तहत अतिरिक्त मुख्य सचिव विज्ञान एवं पर्यावरण प्रौद्योगिकी प्रबोध सक्सेना ने अधिसूचना भी जारी कर दी है।
मनाली में विदेशी महिला से दुष्कर्म, रूस की महिला के साथ सिंगापुर से आए युवक ने होटल में किया रेप, मामला दर्ज। जय हिमाचल की पर्यटन नगरी मनाली में एक विदेशी महिला के साथ दुष्कर्म का मामला सामने आया है। पुलिस ने महिला की शिकायत पर छानबीन करते हुए एक व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया है। हालांकि यह घटना तीन दिन पुरानी बताई जा रही है, लेकिन विदेशी महिला रविवार को मनाली थाना में इस घटना की शिकायत करने पहुंची और इसके बाद पुलिस ने छानबीन करते हुए अब घटना को अंजाम देने वाले व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया है। अनशन करेंगे हिमाचल के एनपीएस कर्मचारी, ओपीएस बहाली की मांग पर अड़े, शिमला में दो सप्ताह से चल रही क्रमिक हड़ताल। जय हिमाचल के नॉन पेंशन स्कीम कर्मचारी अब आर पार की लड़ाई के मूड में है। पुरानी पेंशन की बहाली के लिए कर्मचारी दो सप्ताह से शिमला में क्रमिक अनशन पर बैठे हैं। आपको बता दें कि एनपीएस कर्मचारी संघ ने आज ऐलान किया है कि 15 सितंबर से अब शिमला के बाद मंडी, कांगड़ा और हमीरपुर में भी क्रमिक अनशन शुरू होगा। बादल हवा की चाल का मिलेगा ज़्यादा सही हाल, पंजाब में आठ और हिमाचल में दो वेदर सिस्टम लगेंगे, किसानों और पर्यटकों को मिलेगा इसका सीधा फायदा। जब मौसम विभाग की भविष्यवाणी का अक्सर सोशल मीडिया पर मजाक उड़ाता है। कारण यह है कि मौसम विभाग के भारी बारिश बताने के बावजूद इलाके में तेज हवा चलने के कारण बादल उड़ जाते हैं, छुप छिपाई रहती है। विभाग का दावा है कि अब ऐसा नहीं होगा। पंजाब, चंडीगढ़ और हरियाणा में ऑटोमेटिक वेदर सिस्टम लगाए जा रहे हैं। कामगार कल्याण बोर्ड की वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन शुरू। जय हिमाचल में लोग कामगार कल्याण बोर्ड की सुविधा का लाभ लेने के लिए बोर्ड की वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आपको बता दें कि पिछले चार साल के भीतर प्रदेश में दो लाख चौहत्तर हज़ार एक सौ बारह लोग योजना का लाभ लेने के लिए बोर्ड से पंजीकृत हुए हैं। इससे बोर्ड में पंजीकृत लोगों की संख्या बढ़कर चार लाख दो हज़ार नौ सौ दस हो गई है। इन पर सरकार विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं के तहत पिछले चार सालों के दौरान तीन सौ चौबीस करोड़ रुपये खर्च कर चुकी है। बोर्ड के द्वारा कामगारों के लिए शिक्षा, स्वास्थ्य, पेंशन, आवास सुविधा जैसी कई योजनाओं पर आर्थिक सहायता प्रदान कर रहा है। दोस्तों, आज की खबरों का सिलसिला ये खत्म होता है। अगर आपको वीडियो थोड़ा भी पसंद हुआ तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।